अपने आप को जांचिए, क्या आपके अंदर किसी बात को लेकर डर बैठा है? उस डर को यीशु नासरी के नाम में अपने जीवन से, जैसे ही डर भय हमारे अंदर आता है वो विचार को उत्पन्न करता, लेकिन हमें उन सारे बातों को, उन सारे बंधनों को हमें तोड़ना है और परमेश्वर का वचन जो हमारे लिए दावा करता है उस प्रभु यीशु मसीह के मधुरों मीठ नाम साथियों, पास्टर प्रचार को जय मसीह कहता हूँ। हालेलुया। सबको आशीष दे। मेरे प्रियो, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं प्रोमिस कार्ड No- 4 के, और जो प्रोमिस कार्ड No- 4 का वचन है वो भजन संहिता से है। भजन संहिता 121 के 8 पद में लिखा हुआ है, यहोवा तेरे आने जाने में तेरी रक्षा अब से लेकर सदा तक करता रहेगा। मेरे प्रियो, आप कहीं भी साल भर जाएं, परमेश्वर आपके संग संग है। आपको किसी से डरना नहीं है, आपको किसी से भय नहीं खाना है। परमेश्वर आपके आने जाने में आपकी सहायता करेगा, आपका रक्षा करेगा। जब हम उसी का पांचवें पद से पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है, यहोवा तेरा रक्षक है, यहोवा तेरे दाहिने ओर तेरी आड़ है। ना तो दिन को धूप से और ना रात को चांदनी से तेरी कुछ हानि होगी। यहोवा सारी विपत्ति से तेरी रक्षा करेगा, वह तेरे प्राण की भी रक्षा करेगा। परमेश्वर का वचन आपके लिए क्या कहता है मेरे प्रियो, यहोवा सारी विपत्ति से तेरी रक्षा करेगा और तेरे प्राण की भी रक्षा करेगा। आप जहां कहीं भी जाते हैं परमेश्वर आपके संग है। अब आपकी प्राण की रक्षा करेगा, वो आपके दाहिनी ओर आड़ है। कोई शत्रु आपके पास नहीं आ सकता, ना तो धूप से ना रात की चांदनी से आपको कुछ हानि होगी। जो आपके मन में विचार है कि मैं ये कार्य करूंगा तो इसमें नुकसान होगा, इसमें घाटा होगा, तो वो जो भय है वो शैतान के द्वारा आपके अंदर बोया जा रहा है, ताकि जो आपके जीवन में आशीष आ रही है आप उससे वंचित हो जाए। अपने आप को जांचिए, क्या आपके अंदर किसी बात को लेकर डर बैठा है? मेरे प्रियो, आज ही उस डर को यीशु नासरी के नाम में अपने जीवन से, अपने घर से झिड़का के भगाइए। परमेश्वर का नाम लेते हुए हालेलुया हालेलुया प्रभु की महिमा करते हुए उससे डर को अपने जीवन से निकाल फेंकिए। जैसे ही डर भय हमारे अंदर आता है वो विचार को उत्पन्न करता है और विचार के द्वारा आप भयभीत हो जाते हैं और वहीं हम परमेश्वर की उपस्थिति से नीचे गिर जाते हैं। और जब हम डरते हैं तो हम आशीषों से वंचित हो जाते हैं। शैतान नहीं चाहता कि आप कोई भी परमेश्वर की आशीष प्राप्त करें, वही चाहता है कि आप शैतान के चुंगल में फंसकर उसके संग रहे। लेकिन हमें उन सारे बातों को, उन सारे बंधनों को हमें तोड़ना है और परमेश्वर का वचन जो हमारे लिए दावा करता है उस पे दावा ठोक कर हमें आगे बढ़ना है और मसीह में विश्वास में हमें जड़ पकड़ते जाना है। हालेलुया।
हमें किसी बात का डर नहीं चाहिए, पृथ्वी उलट जाए, चाहे ये समुद्र गरजे, हमें डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जूतों का परमेश्वर, सृष्टि का सृजनहार परमेश्वर हमारे संग संग वास करता है। भजन संहिता 121:8 में यही कहता है, यहोवा तेरे आने जाने से तेरी रक्षा अब से लेकर सदा तक करता रहेगा। जब आप इसके 5 पद 6 और 7 पढ़ेंगे तो आपको सारी बातें आपको समझ में आएगी मेरे प्रियो। यही कहा है यहोवा सारी विपत्ति, यहाँ पास एक कष्ट एक समस्या नहीं लिखा है, यानी कि जो आपके जीवन में विपत्ति आती है वहां पर लिखा है जो कष्ट आते हैं, जो समस्या आती है, जो प्रॉब्लम्स आते हैं, उस सारे विपत्ति, सारी समस्या, सारी कष्टों से आपकी रक्षा करेगा कौन? परमेश्वर आपकी रक्षा करेगा, यीशु मसीह आपकी रक्षा करेगा। ये वचन के द्वारा आप आशीष को प्राप्त करिए मेरे प्रियो। अपने जीवन में इसको क्लेम कीजिए, अपने मन से हर एक डर को निकाल फेंकिए। और यहाँ कहा है यहोवा तेरे रक्षक, यहोवा तेरी दाहिनी ओर तेरी आड़ है, ना तो दिन को धूप से और न रात के चांदनी से तेरी कुछ हानि नहीं होगी। अगर कोई आपको हानि पहुंचाना भी चाहे तो भी नहीं पहुंचा सकता, क्योंकि आपके साथ जीतों का परमेश्वर है मेरे प्रियो। वो लाख कोशिश करेगा, वो घुटने के बल गिरते हुए आपके पास से जाए, क्योंकि आपके संग जीतों का परमेश्वर, सृष्टि कमाने वाला परमेश्वर आपके संग संग वास करता, आपके दाहिने ओर वो आड़ लेकर खड़ा रहता है। हालेलुया। इन वचनों के द्वारा प्रभु आप सबको आशीष दे। वीडियो को लाइक कीजिए, सभी जगह शेयर कीजिए ताकि और भी लोग मसीह यीशु को जान सके। God bless. आने वाला जो वीडियो होगा प्रोमिस कार्ड No- 5 का होगा, मैं उस वचन के बारे में आपको बताऊंगा, तो आप उन सभी वचनों को जरूर देखें। God bless you.